वंदे मातरम, जय भारत, भाई राजीव दीक्षित अमर रहे। आज का ये वीडियो गुरुकुल परिवार की तरफ से, सभी विद्यार्थियों की तरफ से नए प्रशिक्षण शिविर में आने वाले विद्यार्थियों के लिए है। पंचगव्य प्रशिक्षण शिविर 20 दिसंबर से 19 जनवरी के बीच में रहेगा। जो भी कार्यकर्ता साथी इस प्रशिक्षण शिविर में भाग लेना चाहते हैं वो कृपया अपना रजिस्ट्रेशन 19 तारीख से पहले पहले करवा लें। इस प्रशिक्षण शिविर में 30 प्रकार के अर्क सिखाए जाएंगे, 30 ही प्रकार की घनवटी बनानी सिखाई जाएगी, नासिका औषधि बनानी सिखाई जाएगी, वात पित्त कफ को किस प्रकार से हम समझ सकते हैं, वात पित्त कफ का वर्णन किया जाएगा। वात पित्त कफ के अनुसार हमें हमारे शरीर की चिकित्सा कैसे करनी है वो सिखाया जाएगा। इसके अतिरिक्त दिनचर्या, ऋतुचर्या, विपरीत आहार और 5 गंभीर बीमारियां, शुगर लगभग 8 करोड़ रोगी हैं भारत में, किडनी के रोगी, लीवर के रोगी, कैंसर रोगी और हार्ट, हार्ट से संबंधित जो बीमारियां हैं, ये 5 बीमारियां आपको विस्तार से समझाई जाएंगी और इनकी चिकित्सा आपको इस शिविर में सिखाई जाएगी। इसके अतिरिक्त हमारे शरीर के जो प्रमुख अंग हैं उनके लिए प्रकृति और परमात्मा ने क्या विशेष जड़ी बूटियां हमें दी हैं वो इस शिविर में सिखाई जाएगी। शिविर में भाग लेने वाले प्रत्येक कार्यकर्ता को गुरुकुल की तरफ से ग्राम स्वास्थ्य रक्षक का प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। यहाँ से निःशुल्क ज्ञान प्राप्त करके आपकी मुख्य जिम्मेवारी रहेगी समाज को निरोगी बनाना और समाज में जो तेज़ी से बीमारियां बढ़ रही हैं उनको रोकना आपका मुख्य कर्तव्य रहेगा। और किस कारण से आज लगभग भारत ही नहीं संपूर्ण विश्व बीमारियों के मकड़ जाल में फंसा हुआ है, उस पर भी आपको कार्य करना होगा। शिविर में ज्ञान भारतीय परंपरा रही है, ज्ञान हमेशा निःशुल्क रहा है, तो ये एक माह का शिविर प्रत्येक कार्यकर्ता के लिए निःशुल्क रहेगा। भोजन और आवास, भोजन और आवास के लिए आपको 3000 रुपये एक माह के लागत के रूप में देने होंगे।
अगर कोई कार्यकर्ता आर्थिक रूप से कमज़ोर है या गरीब है तो भोजन का जो खर्च है वो गुरुकुल वहन कर लेगा, बशर्ते कि वो ईमानदारी से पूरे माह उसने अच्छे से श्रमदान किया हो। एक जो महत्वपूर्ण बात प्रत्येक कार्यकर्ताओं के मन में रहती है, थ्योरी। थ्योरी केवल 20 घंटे ही आपको दी जाएगी, अधिकतम 20 घंटे की थ्योरी होगी, बाकी सभी प्रैक्टिकल रहेगा। आपकी दिनचर्या में प्रैक्टिकल रूप से दिन भर अर्क बनाना, घनवटी बनाना, नासिका बनाना, अलग-अलग प्रकार के कवाथ तैयार करना, मिश्रण तैयार करना बीमारी के अनुसार, ये सभी प्रैक्टिकली आपको करवाए जाएंगे। इसके अतिरिक्त आपको श्रमदान के रूप में स्वेच्छा से जितना भी आपके पास समय बचता है चिकित्सालय के कार्य के अतिरिक्त, यानी कि जो प्रैक्टिकल आपका नॉलेज है वो स्वेच्छा से आप श्रमदान कर सकते हैं। हाँ, जो आर्थिक रूप से गरीब है, अगर वो रोज़ाना चार से पाँच घंटे चिकित्सालय के कार्य के अतिरिक्त श्रमदान करता है और वो श्रमदान इफ़ेक्टिव होता है, समय के आधार पे नहीं कि आपने समय लगा दिया, वो इफ़ेक्टिव होता है, संस्था को आउटपुट देता है, तो आपका जो भोजन का शुल्क है वो प्रबंध समिति जो है, जो संस्था के संस्थापक महोदय हैं, उनके माध्यम से माफ़ किया जा सकता है। अब जिन साथियों को इस शिविर में आना है उन्हें रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और उसके लिए पाँच हज़ार रुपये शुल्क आपको जमा करवाना होगा। ये जो पाँच हज़ार रुपये शुल्क है, इसका मुख्य उद्देश्य ये है, तीन हज़ार रुपये तो आपके भोजन और आवास की लागत हट जाएगी, और जो दो हज़ार रुपये आपसे अतिरिक्त लिए जा रहे हैं ये इसलिए लिए जा रहे हैं कि जब आप गुरुकुल में आएंगे तो आपको एक नियम का पत्र दिया जाएगा। अगर आपने वो नियम तोड़े तो आपको जुर्माने के रूप में वो जो सिक्योरिटी आपसे जमा करवाई है वो जब्त कर ली जाएगी। अब एक जो महत्वपूर्ण कार्य है, महीने भर में जो भी आपने सीखा उसका एग्जामिनेशन हो गया, वो रिटर्न भी हो सकता है और वो ओरल भी हो सकता है। कम से कम आपको पचास परसेंट मार्क उसमें लेने होंगे, अन्यथा आपकी सिक्योरिटी उस कारण से भी जब्त हो सकती है। गुरुकुल आने से पहले आप गुरुकुल के बारे में सभी जानकारियाँ विस्तार से ले लें। गुरुकुल हरियाणा राज्य के महेंद्रगढ़ जिला के गांव पाली में स्थित है, जो एक बहुत बड़े जंगल के ठीक किनारे पे स्थित है। लगभग 600 एकड़ का जंगल है। इसके अंदर सुख काफ़ी है, लेकिन सुविधाओं का अभाव ही अभाव है। कच्चे मकान बने हुए हैं, नया गुरुकुल है, संघर्ष ही संघर्ष है, बहुत ज़्यादा ठंड है। आने से पहले आप अपने ठंड के हिसाब से वस्त्र ज़रूर लेके आएँ, ज़रूरी सामान जो है वो भी आप लेके आएँ और संभव हो तो अपना ओढ़ने के लिए कंबल भी लेके आएँ। तो जो भी साथी इस शिविर में भाग लेना चाहते हैं वो 19 तारीख तक रजिस्ट्रेशन करवा लें और रजिस्ट्रेशन के लिए जो नंबर है वो है nine three five double zero six nine four five zero, यानी कि तिरानवे पाँच सौ उनहत्तर चार सौ पचास। तो आप इस पर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। आप सभी देशभक्त, प्रकृति प्रेमी और समाज सेवकों का स्वागत है। आप आइए भारत के पहले स्वावलंबी गुरुकुल, जिसने अब तक भारत में जितने भी गुरुकुल चल रहे हैं उससे सबसे अधिक चिकित्सा क्षेत्र में जो परिणाम लेके आया, उस गुरुकुल में आपको सीखने का अवसर है। वंदे मातरम, जय भारत। भाई राजीव दीक्षित अमर रहे। भाई राजीव दीक्षित भारत माता की वंदे इंकलाब गौ माता की।
अमर है। जय। मातरम। जिंदाबाद। जय।